नवीनतम विकास में अर्थशास्त्रियों और इतिहासकारों ने संयुक्त राज्य अमेरिका के संस्थापकों में से एक अलेक्जेंडर हैमिल्टन के कम ज्ञात आर्थिक सिद्धांतों पर प्रकाश डाला है। इकोनॉमिक हिस्ट्री रिव्यू पत्रिका में प्रकाशित एक हालिया अध्ययन का तर्क है कि हैमिल्टन औद्योगिक नीति के शुरुआती समर्थक थे, जो घरेलू उद्योगों को समर्थन और सुरक्षा देने की एक सरकारी रणनीति थी। ये सिद्धांत, जो अक्सर 20वीं सदी के अर्थशास्त्रियों से जुड़ा होता है, हैमिल्टन के आर्थिक एजेंडे के हिस्से के रूप में व्यापक रूप से मान्यता प्राप्त नहीं थी। अध्ययन के लेखकों के अनुसार, हैमिल्टन का मानना था कि संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रमुख उद्योगों के विकास को बढ़ावा देने के लिए सरकारी हस्तक्षेप आवश्यक था। उन्होंने तर्क दिया कि सुरक्षात्मक टैरिफ, सब्सिडी और सरकारी समर्थन के अन्य रूप घरेलू उद्योगों को बाधाओं को दूर करने और विदेशी प्रतिद्वंद्वियों के साथ प्रतिस्पर्धा करने में मदद कर सकते हैं। हैमिल्टन के औद्योगिक नीति के विचारों को उनके जीवनकाल के दौरान पूरी तरह से लागू नहीं किया गया था, लेकिन उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका में बाद की आर्थिक नीतियों की नींव रखी। अध्ययन का निष्कर्ष है कि आर्थिक चिंतन में हैमिल्टन का योगदान एक मजबूत संघीय सरकार और एक राष्ट्रीय बैंक के लिए उनकी प्रसिद्ध वकालत से कहीं आगे तक फैला हुआ है। उन्होंने अमेरिकी औद्योगिक विकास की दिशा को आकार देने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।